नमस्ते दोस्तों, बजट तो आप हर साल ज़रूर देखते होंगे, लेकिन बजट के बारे में हिस्ट्री आपने कभी नहीं जानी होगी। आज के वीडियो में मैं आपको बजट से जुड़े कुछ दिलचस्प बातों के बारे में बताऊँगा। सबसे पहले हम अगर ये बात करें कि ये बजट क्यों बनाया जाता है तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 मतलब आर्टिकल 112 में Union Budget का उल्लेख किया गया है, जिसे वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में माना जाता है। Union Budget में सरकार की आमदनी और उनकी प्रस्तावित योजनाओं पर होने वाले खर्च का भी विवरण होता है। Union Budget को लागू करने से पहले इसे संसद के दोनों सदनों में, जैसा कि लोकसभा और राज्यसभा में पारित कराना जरूरी होता है। फिर हम देखेंगे बजट शब्द की उत्पत्ति। बजट शब्द कहाँ से आया? बजट शब्द वास्तव में लैटिन शब्द बुल्गा से लिया गया है। बुल्गा का मतलब होता है चमड़े का थैला। इसके बाद यह शब्द फ्रांस की भाषा में बोगेट बन गया। उसके बाद धीरे धीरे ये उसे बोगेट या बोजेट बना बोले जाने लगा और बाद में इसे बजट बोले जाने लगा। भारत में बजट की शुरुआत कब हुई? भारत में सबसे पहला बजट ईस्ट इंडिया कंपनी के जेम्स विल्सन ने 18 फरवरी 1860 को पेश किया था। जेम्स विलियमसन को भारतीय बजट व्यवस्था का जनक भी कह सकते हैं। भारत में 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक चलने वाला जो फाइनेंशियल ईयर होता है, उसकी शुरुआत अठारह सौ सड़सठ में हुई थी। इसके पहले तक 1 मई से 30 अप्रैल तक फाइनेंशियल ईयर माना जाता था। आज़ाद भारत का पहला बजट, स्वतंत्र भारत का पहला बजट वित्त मंत्री आर के षणमुखम चेट्टी ने 26 नवंबर 1947 को पेश किया था। गणतंत्र भारत का पहला बजट 28 फरवरी 1950 को जॉन मथाई ने पेश किया था और चेट्टी ने 1948 से उन्नीस सौ उनचास के बजट में पहली बार अंतरिम शब्द का प्रयोग किया। उसके बाद ही छोटी अवधि के मतलब इंटरिम बजट भी शुरू हुए। बजट की प्रिंटिंग, बजट की प्रिंटिंग राष्ट्रपति भवन में पहले की जाती थी, लेकिन साल 1950 में बजट पेपर लीक हो गए थे। उसके बाद से उन्हें दिल्ली के मिंटो रोड में स्थित सिक्योरिटी प्रेस में छापे जाने लगा। साल 1980 से बजट पेपर नॉर्थ ब्लॉक से प्रिंट हो रहे हैं। अब ये नॉर्थ ब्लॉक या कि फाइनेंशियल फाइनेंस मिनिस्ट्री में प्रिंट होते हैं। शुरुआत में बजट अंग्रेजी में बनता था, लेकिन साल 1955 से छप्पन से बजट दस्तावेज हिंदी में भी तैयार किए जाने लगे। साल 1955-56 में बजट की पहली बार काला धन उजागर करने की योजना भी बजट में शुरू की गई। इसके बाद बजट की हलवा खाने की रस्म भी है, जो कि आप न्यूज़पेपर में देखते हैं कि ये हलवा खाने की रस्म से इसकी शुरुआत की जाती है। बजट छपने के लिए भेजे जाने से पहले वित्त मंत्रालय में हलवा खाने की रस्म निभाई जाती है। हलवा खाने की इस रस्म के बाद ही बजट पेश होने तक वित्त मंत्रालय का कोई भी अधिकारी किसी भी अन्य व्यक्ति के संपर्क में नहीं रह पाते हैं। यहाँ तक कि और उसने उन्हें वित्त मंत्रालय में ही ठहरना होता है और उसमें मोबाइल जैमर भी लगा होता है।
पहले वित्त मंत्री का बजट कौन थी? महिला अगर वित्त मंत्री की बात करें तो भारत की पहली महिला वित्त मंत्री के रूप में श्रीमती इंदिरा गांधी ने 1970 में Union Budget पेश किया था। हालाँकि वे उस समय देश की प्रधानमंत्री थी और उनके पास में फाइनेंस मिनिस्ट्री का एडिशनल चार्ज था, लेकिन भारत के इतिहास में वे इकलौती महिला हैं जिन्होंने आम बजट पेश किया था। लेकिन निर्मला सीतारमण देश की पहली वित्त मंत्री हैं जो कि आने वाला जो बजट है इसमें अपना फर्स्ट फुल फ्लेज बजट पेश करेंगी। सबसे अधिक बजट पेश करने के रिकॉर्ड के मामले में मोरारजी देसाई का नाम आता है, जिन्होंने देश के पूर्व प्रधानमंत्री भी रहे हैं और अब तक सबसे अधिक बार 10 बार बजट पेश किया है। वे छः बार वित्त मंत्री रहे हैं और चार बार उप प्रधानमंत्री रहे हैं। इनमें दो इंटरिम बजट भी शामिल है। अपने जन्मदिन पर दो बार बजट पेश करने वाले भी वे एकमात्र वित्त मंत्री हैं। ध्यान रहे, उनका जन्म 29 फरवरी को हुआ था, जो चार साल में केवल एक बार आता है। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी भी वित्त मंत्री के रूप में सात बार बजट पेश कर चुके हैं। और इस तरह की और बजट पे जानकारी के लिए हमारा अगला वीडियो देखना ना भूलें, जिसमें हम ये बताएँगे कि कैसा रहेगा 2020 का बजट आम लोगों के लिए। इस तरह के और वीडियोस के लिए देखते रहिए हमारा चैनल, और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो नीचे आ रहे लाइक बटन पे क्लिक ज़रूर करें। धन्यवाद।